नमस्कार दोस्तों, मैं हूं धर्मवीर तीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। गेहूं में मेनली मंडूसी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हमारा सारा ध्यान मंडूसी की तरफ ही लगा रहता है, लेकिन गेहूं में चौड़े पत्ते वाले खरपतवार भी अब एक चुनौती बनते जा रहे हैं। मेनली बाथू, बिल्ली बूटी, pitpapda, जंगली सेंजी, मैना, hirankhuri, कंटीली और Kandiyali Palak। जंगली पालक अलग होती है, Kandiyali Palak अलग होती है। एक और बड़ी प्रॉब्लम है button buti, एक और उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है makoh, एक और उससे बड़ी प्रॉब्लम है rari रेवाड़ी, hirankhuri। सबका दिखाऊंगा, बताऊंगा। अब मार्केट में काफ़ी सारे केमिकल्स हैं, काफ़ी कुछ तो हमारे ये चौड़े पत्ते वाले खरपतवार हैं ना, 2,4-D से मर जाते हैं। और एक और केमिकल है algrip, जिसके अंदर metsulfuran ट्वेंटी डब्ल्यू पी होता है, कुछ उससे मरते हैं। ये भी अब कुछ कम काम करने लगा है। और इसके बाद और केमिकल आ रहे हैं, affinity है, nabood है, जिसके अंदर carfentrazone इथाइल चालीस डी एफ होता है। और कुछ के लिए तो carfentrazone इथाइल जो affinity या nabood के नाम से मशहूर है, उसके साथ metsulfuran मतलब कि algrip मिलाना पड़ता है, तो जाकर कंट्रोल होते हैं। डिटेल में देखते हैं। अब ये सारे खरपतवार होते हैं ना, शुरू में बहुत छोटे-छोटे दिखते हैं, लेकिन बाद में गेहूं के पौधे से भी ज़्यादा फैल जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, फैलाव बहुत ज़्यादा होता है। तो ज़मीन के पानी, सूरज की रोशनी, जगह और खाद के लिए गेहूं की फसल के साथ कम्पीट करते हैं और गेहूं की पैदावार कम हो जाती है। अब ज़्यादातर जो है ना ये खरपतवार तो 2,4-D से मर जाते हैं, लेकिन 2,4-D को जब ज़्यादा ठंड हो तो ये थोड़ा कम काम करती है। दूसरा, जब खरपतवारों की बढ़वार की स्टेज में हो तभी इसको प्रयोग करना चाहिए 2,4-D का, मतलब कि बुआई के 30 से 35 दिन बाद। अगर 2,4-D का स्प्रे गेहूं की फसल में पहले कर देते हैं तो गेहूं का फुटाव कम हो सकता है, पौधों की बढ़वार कम हो सकती है, पैदावार में भी कमी हो सकती है। और अगर 40-45 दिन के बाद करते हैं तो इसका हार्मोनल बैलेंस डिस्टर्ब हो जाता है। अब लेट बिजाई में थोड़ा और लेट कर देना चाहिए, 30-35 दिन के मतलब 35-40 दिन बाद स्प्रे कर देना चाहिए। 2,4-D का भी एक टाइमिंग है स्प्रे करने का। अब पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की क्या रिकमेंडेशन है चौड़े पत्ते वालों के लिए, तो यहाँ पर 2,4-D के बारे में डिटेल दी गई है। अगर आपके खेत में बाथू है, बिल्ली बूटी है, pitpapda है, जंगली हेलोन है, जंगली सेंजी है, मैना है, जंगली पालक है, तो ये सब कुछ है तो ये 2,4-D से कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन आपने ध्यान देना है कि भाई इसको जो है ना आपने 35 दिन के करीब 35 से 40 दिन के बीच में ही स्प्रे करना है। और अगर लेट बिजाई है तो 45 से 55 दिन के में स्प्रे करना, मतलब कि जब ग्रोथ हो चुकी हो, टिलर्स गेहूं के भी निकल रहे हो और ये जो चौड़े पत्ते वाले हों। और इसकी डोज जो है ये ढाई सौ एम एल दी हुई है, अठतीस परसेंट वाली जो है ना ये गैस बेस्ड होती है, तो आजकल थोड़ा सा कम काम कर रही है 2-4-D, तो इसको हम चार सौ एम एल तक भी स्प्रे कर सकते हैं। तो अठतीस परसेंट वाली होती है ना गैस बेस्ड होती है, जहाँ पर भी हम स्प्रे करेंगे उससे दो चार फुट दूर तक भी इसका असर रहता है। और आजकल एक 2-4-D जो है ना वो अट्ठावन परसेंट भी वाली भी आ रही है, अमाइन, अमाइन साल्ट के नाम से आती है। तो अट्ठावन परसेंट वाली है, उसमें ये खासियत होती है उसकी डोज जो है ना 500 से लेकर 700 एम एल के करीब है पर एकड़। डिपेंड करता है कि भाई आपका बाथू या और चौड़े पत्ते वाले खरपतवार कितने बड़े हैं। तो मैं ये कह रहा था कि जो अट्ठावन परसेंट वाला जो है 2-4-D है वो उसमें ये खासियत है कि जहाँ पर भी हम स्प्रे करेंगे वहीं पर ही पड़ेगा, उससे एक दो फुट दूर तक उसका असर नहीं जाएगा। ठीक है जी। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ, अगर इन सब खरपतवारों के साथ आपके खेत में Kandiyali Palak भी है, यहाँ पर Kandiyali Palak ये फोटो आप देख रहे हो, Kandiyali Palak भी है, तो आपने algrip का स्प्रे करना है। algrip जो है ना वो 10 ग्राम करना है स्प्रे। इसको 30 से 35 दिन बिजाई के बाद करना है। 150 लीटर पानी यूज़ कर लो तो Kandiyali Palak भी कंट्रोल हो जाएगी। अब एक और बात है, अगर आपके खेत में button buti भी है, ये फोटो में दिखा देता हूँ आपको, ये button buti होती है, तो ये जो है ना, ना algrip से कंट्रोल होएगी ना 2-4-D से। तो इसके लिए हमें carfentrazone इथाइल लेना पड़ेगा, जो affinity एम या nabood के नाम से आती है, चालीस डी एफ होती है, तो उसमें ये स्प्रे करना पड़ेगा। ये 20 ग्राम की एक पुड़िया आती है, ये थोड़ा सा देखो जी, थोड़ा सा पहले स्प्रे करना पड़ेगा इसको, 25 से 30 दिन के सोइंग के बाद, बिजाई के बाद। पानी जो है 200 लीटर लेना पड़ेगा इसमें। पानी मैं दोबारा कह दूं, बता दूं कि 200 लीटर पानी लेना बहुत ज़रूरी है। ये पर एकड़ की डोज बताई है, लेकिन इसके, इसके से क्या होता है कि गेहूँ के पत्तों के ऊपर कुछ धब्बे आ जाते हैं, ठीक है, उससे बढ़वार नहीं रुकती, पैदावार पे फ़र्क नहीं होता, हफ्ते 10 दिन में ये ठीक भी हो जाते हैं, देखने में अच्छी नहीं लगती। तो button buti के लिए जब हमने ये करना है, affinity स्प्रे करनी है, 20 ग्राम करनी है। कुछ लोग इसको एक एकड़ के बजाय सवा एकड़ में भी कर रहे हैं, तो ये काम कर रही है, लेकिन करना इसको 25 से 30 दिन बिजाई के बाद कर लेना, थोड़ा जल्दी कर देना। अब एक और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपके खेत में button buti और ऊपर और जितने भी Kandiyali Palak, जंगली पालक, बाथू, इन सब के साथ साथ makoh भी है, Kandiyali Palak भी है और rari रेवाड़ी, rari रेवाड़ी को ही आप पहचान लो, और hirankhuri भी है, ये सब चीज़ें हैं, तो सिर्फ carfentrazone से, affinity से ये नहीं मरेंगे। इसके साथ आपको metsulfuran जो affinity आता है ये भी मिलाना पड़ेगा। एक प्रोडक्ट आती है lanfida पचास डी एफ, डोज इसकी भी 20 ग्राम है। इसके अंदर जो है ना, जो algrip वाला साल्ट है वो आधा डाला हुआ है। ये भी स्प्रे जो है ना 25 से 30 दिन के बाद करना है, डेढ़ सौ लीटर पानी में ये काम कर जाएगा। तो आपने एक और ध्यान देना है कि अगर आप ये चौड़े पत्ते वाले हर्बिसाइड अगर यूज़ कर रहे हो और खेत में आपने मान लो कोई गोभी या सरसों या चना या कोई और सरसों लगा रखी है तो ये उसको भी मार देगा, थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों ये lanfida जो है ये ड्यूपॉन्ट की प्रोडक्ट है। अगर मान लो आपको ये मार्केट में अवेलेबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, carfentrazone इथाइल चालीस परसेंट वाला जो होता है ना affinity के नाम से, वो ले लो बीस ग्राम, और ये metsulfuran मिथाइल जो है ये दस परसेंट, इसकी आधी डोज कर लो। तो ये आप मिलाकर भी स्प्रे कर सकते हो। घोल अलग अलग बनाना है, फिर बाद में मिलाकर इनको आप स्प्रे कर दो, डेढ़ सौ लीटर पानी, और ये बिजाई से पच्चीस तीस दिन के बाद आप स्प्रे कर दो। तो मेरी आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। Thank you ji.